<clears throat> छोटे छोटे मगर बहुत काम के टिप्स। नंबर एक, चींटी आने वाली जगह पर थोड़ा सा कपड़े धोने वाला साबुन लगा देने से चींटियाँ भाग जाती हैं। नंबर दो, यदि महिलाओं में पीरियड्स चल रहे हों तो उन्हें सौंफ का सेवन करना चाहिए। इसका सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नंबर तीन, यदि पूरे दिन में दो बार दही का सेवन करते हैं तो व्यक्ति के दिल की धड़कन सामान्य बनी रहती है। वहीं उच्च रक्तचाप से जुड़े हुए रोग और किडनी की बीमारियाँ होने का खतरा भी कम रहता है। वहीं दही शरीर में कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने नहीं देता। नंबर चार, आप अपने शरीर को जितना आराम दोगे वह उतना ही आराम मांगेगा और जितना उससे काम लोगे वह उतना ही करेगा। इसलिए हमें अपने शरीर को हमेशा एक्टिव रखना चाहिए। नंबर पाँच बार बार खांसी उठती हो या कफ बाहर ना आता हो तो भीगे हुए चार बादाम छीलकर इसमें बराबर मात्रा में मिश्री मिलाकर पीस लें। इस मिश्रण को प्रतिदिन सुबह शाम चाटने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है और गला साफ हो जाता है। नंबर छः, आयुर्वेद के अनुसार अगर आप कमज़ोर हैं तो आपको शिलाजीत का इस्तेमाल दूध में मिलाकर करना चाहिए। ऐसा करने पर आपकी सारी अंदरूनी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। नंबर सात, सत्तू एक ऐसी चीज़ है जिसकी थोड़ी सी मात्रा आपका पेट भरने के लिए काफ़ी होती है। गर्मियों में बहुत ज़्यादा खाने का दिल नहीं करता और बार बार लगने वाली भूख मोटापा बढ़ाने का काम करती है। ऐसे में सत्तू ड्रिंक पीकर संतुष्ट रहने के साथ साथ आसानी से आप वज़न भी कम कर सकते हैं। नंबर आठ, शरीर का डाइजेशन सिस्टम खराब होने के कारण परेशानी हो जाती है तो ऐसे में गुड़ और चने खाएँ। इसमें फाइबर होता है जो पाचन शक्ति को ठीक रखता है। नंबर नौ, एक गिलास पानी में एक बड़ा चम्मच जीरा डालें और चाय की तरह उबालकर इसे पी लें। इसके रोज़ाना सेवन से शरीर की फालतू चर्बी निकल जाती है। इसे पीने के बाद एक घंटे तक कुछ न खाएँ। नंबर दस, प्याज को पानी में डालकर उबालने पर इसका रस पीने से यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम दूर हो जाती है। नंबर ग्यारह, बेल के पत्ते पीसकर गुड़ मिलाकर गोलियाँ बना लें। सुबह शाम खाने से वायरल फीवर में फ़ायदा होता है। नंबर बारह, केला स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन खाली पेट सेवन करने से कई नुकसान हो सकते हैं। अगर इसे खाली पेट खाया जाए तो सेहत पर विपरीत असर डालता है और नुकसान कर सकता है। शरीर में कैल्शियम की मात्रा में असंतुलन हो सकता है और हमें सुबह खाली पेट केला खाने से और थकान हो सकती है। नंबर तेरह, दिन में सिर्फ दो खीरे खाने से मोटापा तेज़ी से कम होने लगता है। नंबर चौदह, पथरी होने पर हल्दी और पुराना गुड़ मिलाकर पीने से पथरी नष्ट हो जाती है। नंबर पंद्रह, दांत खट्टे हो जाएं तो बादाम खाएं, दांतों का खट्टापन इससे दूर हो जाता है। नंबर सोलह, गुर्दे की पथरी खत्म करने के लिए पुदीने का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, इससे पथरी टूटकर निकल जाएगी।
नंबर सत्रह, गुर्दे की सफ़ाई के लिए हमेशा तरबूज और धनिए का जूस पिएँ। नंबर अट्ठारह, रात को ज़्यादा चावल का इस्तेमाल ना करें, आपको नींद न आने की बीमारी नहीं लगेगी। नंबर उन्नीस, मैदे की तेजाबियत हो तो रोज़ाना दही का इस्तेमाल बिना चीनी के करें। नंबर बीस, रीठे के पानी को नाक में डालने से आधे सिर का दर्द जाता रहता है। दो बूंद से ज़्यादा इस पानी को नहीं डालना चाहिए। नंबर इक्कीस, तुलसी के चार दाने, काली मिर्च और लौंग को पीसकर माथे पर लगा लें, इससे सिर दर्द में आराम मिलेगा। नंबर बाईस, दोपहर के वक्त सुस्ती ज़्यादा पड़ने लगती है और शरीर में दर्द होता है, जब तक कुछ देर लेट ना जाएँ चैन नहीं आता, इसलिए दोपहर को सलाद में खीरा ज़रूर खाएँ, ये सुस्ती दूर करेगा और शरीर को ताकत देगा। नंबर तेईस, मूली के दो चम्मच रस में चार दाने काली मिर्च को पीसकर मिला लें, फिर इसमें एक चुटकी नमक मिलाकर सेवन करने से पेट का दर्द गायब हो जाता है। नंबर चौबीस, दिल के रोगियों के लिए करेला की ड्रिंक बेहद फ़ायदेमंद होती है। नंबर पच्चीस, यदि आप सिर्फ मूंग की दाल के साथ रोटी खाते हैं तो आपके लिए बेहतर हो सकता है, क्योंकि मूंग में ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। नंबर छब्बीस, आपकी हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती है तो समझ जाना चाहिए कि शरीर में कैल्शियम की कमी हो रही है। कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए पर्याप्त मात्रा में पनीर, दही और दूध का सेवन करना चाहिए। नंबर सत्ताईस, जो लोग नियमित रूप से दो तीन अखरोट खाते हैं उन्हें टाइप टू डायबिटीज़ का खतरा कम रहता है। भीगे अखरोट ब्लड शुगर को कम करके डायबिटीज़ के खतरे को कम कर सकता है। नंबर अट्ठाईस, कब्ज होने की अवस्था में सुबह पानी पीकर कुछ देर एड़ियों के बल चलना चाहिए। नंबर उनतीस, अगर आपको थकावट महसूस होने लगे तो थोड़ा सा गुड़ खा लें, ये आपकी एनर्जी को बढ़ाएगा। नंबर तीस, पत्ता गोभी में दूध के बराबर कैल्शियम पाया जाता है जो आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। इस कारण जिन लोगों को दूध पीना पसंद नहीं है उनके लिए यह एक बेहतरीन विकल्प है, इसलिए पत्ता गोभी का इस्तेमाल करना चाहिए, इससे उनके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी। नंबर इकतीस, अजवाइन और काला नमक को बराबर मात्रा में मिलाकर गर्म पानी के साथ लेने से पेट की गैस में राहत मिलती है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको आज की ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही यूज़फुल टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।